नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। हर जिले में कम से कम होगा एक विशेष न्यायालय। Bihar के सबसे औद्योगिकृत जिलों में शामिल होगा Kishanganj. Bihar में बिजली की आधारभूत संरचना को किया जाएगा विकसित। गर्मी तेजी से बढ़ा रही अपना सितम, इन जिलों में होगा Ring road का निर्माण। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। हर जिले में कम से कम होगा एक विशेष न्यायालय। Bihar में शराब पीने और बेचने पर सख्त पाबंदी है, लेकिन फिर भी कुछ लोग इसका पालन नहीं करते हैं। हालांकि सरकार ऐसे लोगों पर शिकंजा कसने के लिए आए दिन कोई ना कोई ठोस कदम जरूर उठाती है। सरकार ने फिर से एक बड़ा फैसला लेते हुए कहा है कि अब Bihar में शराब पीते या शराब के नशे में पकड़े गए व्यक्ति को जुर्माना का भुगतान करने पर छोड़ा जा सकता है। हालांकि जुर्माना नहीं चुकाने की सूरत में एक महीने के साधारण कारावास की सजा भी हो सकती है। आपको बताते चले कि ये विधेयक इसी सत्र में पास किया जाना है। शराब संबंधी मामले की सुनवाई विशेष न्यायालय में किया जाएगा। इसके लिए हर एक जिला में कम से कम एक विशेष न्यायालय होगा। Bihar के सबसे औद्योगिकृत जिलों में शामिल होगा Kishanganj. Bihar सरकार लगातार कोशिश में है Bihar के लोगों को Bihar के बाहर रोजगार ढूंढने के लिए नहीं जाना पड़े, साथ ही दूसरे राज्यों के लोगों को भी Bihar में रोजगार प्राप्त हो, इसके लिए पूरी कोशिश की जा रही है। इसी बीच Bihar के उद्योग मंत्री Shahnawaz Hussain ने कहा है कि वेस्टर्न इंडिया की तरह ही ईस्टर्न इंडिया विकसित होगा और इस क्षेत्र में औद्योगिक विकास का केंद्र Bihar में रहेगा। ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सपना है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सपनों का और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की उम्मीदों का Bihar बनाने के लिए हम निरंतर प्रयत्नशील है। Shahnawaz Hussain ने आगे कहा कि पश्चिम बंगाल से सटा Kishanganj जिला Bihar के सबसे औद्योगिकृत जिलों में शामिल होगा और यहां लेदर पार्क भी खोला जाएगा। कैंसर मरीजों के लिए Chemotherapy और PalliativeCareWard जल्द होंगे शुरू। कैंसर जैसे घातक बीमारी के इलाज और सतर्कता को लेकर Bihar सरकार लगातार ठोस कदम उठा रही है। इसी कड़ी में Bihar के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में कैंसर की चिकित्सा सुविधा अगले छह महीने के भीतर आरंभ किए जाने की योजना है। इसके लिए सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल में अगले छह महीने के अंदर कैंसर के मरीजों के लिए दस दस बेड के Chemotherapy और PalliativeCareWard शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने कहा है कि राज्य में कैंसर मरीजों की संख्या की वास्तविक स्थिति जानने के लिए पटना और मुजफ्फरपुर में कैंसर रजिस्ट्री की व्यवस्था आरंभ की गई है। सभी प्रमंडलीय मुख्यालय में 500 सीट का बनाया जाएगा Auditorium. Bihar में कला संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए सरकार विशेष इंतजाम करने जा रही है। इसी कड़ी में Bihar के सभी प्रमंडलीय मुख्यालय में 500 सीट का Auditorium बनाया जाएगा। इसके साथ ही यहां आर्ट गैलरी भी बनाने की योजना है। यही नहीं, मधुबनी स्थित मिथिला चित्रकला संस्थान का निर्माण 27 करोड़ 48 लाख की लागत से कराया जा रहा है। यहाँ से सर्टिफिकेट और डिग्री कोर्स जल्द ही शुरू हो जाएगी। इसके लिए विधानसभा में 520 करोड़ का बजट पेश किया गया। विधानसभा में कला संस्कृति और युवा विभाग के मंत्री आलोक रंजन ने कहा कि पंचायत स्तर पर सांस्कृतिक गतिविधि को पहुंचाने के लिए लगातार काम किए जा रहे हैं।
Bihar में बिजली की आधारभूत संरचना को किया जाएगा विकसित। Bihar में पिछले कुछ वर्षों से बिजली व्यवस्था पर काफी काम किया गया है। Bihar के कोने कोने तक बिजली पहुंचाने की कोशिश की गई है। यही नहीं, अब Bihar के बिजली व्यवस्था को आधुनिक बनाने और उसकी आधारभूत संरचना को विकसित करने के लिए Bihar विभाग अगले एक दो सालों में दस हजार करोड़ से अधिक खर्च करेगा। साथ ही कहा है कि विद्युत क्षेत्र के आधुनिकीकरण के दौरान ट्रांसमिशन लॉस को कम करने के लिए सभी आवश्यक कदम उठाए जाएंगे ताकि इसे राष्ट्रीय औसत पर लगाया जा सके। Bihar के ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने विधानसभा में कहा कि इन सभी कार्यों के लिए करीब दस हजार करोड़ से अधिक खर्च किया जाएगा। ITI में दस नए कोर्स किए जा रहे हैं शामिल। Bihar में सरकारी ITI को बेहतर करने के लिए सरकार की तरफ से लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। इसके लिए ITI में ग्यारह नए कोर्स शामिल किए जा रहे हैं। इन कोर्सों के बारे में बताया गया है कि ये वो कोर्स ऐसे हैं जो मौजूदा समय में बाजार की मांग को पूरा करेंगे, साथ ही राज्य के औद्योगिक क्षेत्र की जरूरत को भी पूरा करेगा। इसके लिए टाटा के साथ ही एमओयू किया गया है। इस कोर्स से युवाओं के लिए अधिक रोजगार के साधन भी मुहैया होंगे। यही नहीं, परंपरागत बिजली के अलावा गैर परंपरागत बिजली पर भी Bihar में काम हो रहा है। खासकर सोलर और पनबिजली के क्षेत्र में काम किया जा रहा है। इसको देखते हुए सोलर टेक्नीशियन की पढ़ाई होगी। इन जिलों में होगा Ring road का निर्माण। Bihar सरकार ने बीते पंद्रह सालों में सड़कों का जाल बिछाने का काम बखूबी किया है, जिससे कि लोग कम समय में लंबी दूरी तय कर सके। इसी कड़ी में Bihar में आठ बाईपास और चार शहरों में Ring road का निर्माण होगा। साथ ही इस साल राज्य में कई बड़े पुलों का निर्माण भी पूरा हो जाएगा। यही नहीं, कई स्टेट हाईवे और नेशनल हाईवे का काम पूरा होगा, तो वहीं कुछ नई सड़क परियोजनाओं पर काम शुरू होगा। बजट पेश करते हुए पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने विधानसभा में ये घोषणा की। मंत्री ने कहा कि सुगम संपर्कता के लिए गया, दरभंगा, भागलपुर और मुजफ्फरपुर में Ring road का निर्माण होगा। जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। साथ ही सुलभ संपर्कता में आवश्यकता अनुसार एक सौ बीस बाईपास का निर्माण होगा। जमीन रजिस्ट्री से पहले अब third party करेगी स्थल निरीक्षण। जमीन रजिस्ट्री के मामले में आए दिन कोई ना कोई गड़बड़ी देखने को मिलती ही रहती है, जिससे काफी परेशानी होती है। इसके लिए विभाग द्वारा भी स्थल निरीक्षण, जमीन निबंधन में गड़बड़ी पर रोक लगाने के लिए काम किया जाएगा। ऐसे में वित्तीय वर्ष दो हजार बाईस तेईस के मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन विभाग के बजट पर वाद विवाद के बाद विधान परिषद में सरकार का उत्तर देते हुए मद्य निषेध उत्पाद और निबंधन मंत्री सुनील कुमार ने कहा कि रजिस्ट्री से पहले स्थल निरीक्षण का काम third party को कराना है। इसके लिए विभाग पूरी पारदर्शिता के साथ काम करने का प्रयास कर रहा है। निबंधन विभाग के ग्यारह नए कार्यालय खोलने का काम प्रगति पर है। इसके साथ ही दस्तावेजों का डिजिटलाइजेशन भी कराया जाएगा। गर्मी तेजी से बढ़ा रही अपना सितम। Bihar में गर्मी तेजी से अपना सितम बढ़ा रही है। सुबह दस बजे के बाद से तल्ख सूरज की किरणें लोगों को परेशान करना शुरू कर चुकी है। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि जून जुलाई के समय में गर्मी और भी परेशान करने वाली है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार प्रदेश में पछुआ की जगह पूर्वा हवा का प्रवाह बना हुआ है। इसकी गति चार पांच किलोमीटर दर्ज की गई है। इसके साथ ही अगले अड़तालीस घंटों के दौरान तापमान में दो से तीन डिग्री की वृद्धि होने से प्रदेश का तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस के पार जाने का आसार है। गुरुवार को प्रदेश का अधिकतम तापमान सैंतीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस बांका में दर्ज किया गया। वहीं राजधानी पटना के अधिकतम तापमान में सामान्य से दो डिग्री की वृद्धि और न्यूनतम तापमान में सामान्य से तीन डिग्री की वृद्धि दर्ज की गई।
होली संदेश में भी सरकार पर हमलावर दिखी राजद। लालू प्रसाद यादव की पार्टी की तरफ से बीते दिन होली का संदेश आया। हालांकि लालू प्रसाद यादव इस बार होली में अपने परिवार के साथ नहीं है। हमेशा सरकार पर हमलावर रहने वाली विपक्षी पार्टी ने होली का संदेश भी कुछ इस प्रकार ही दिया। राजद के ट्विटर अकाउंट से ट्वीट किया गया, जिसमें लिखा गया, कितनी आसानी से पल्ला झाड़ रही सरकार, Bihar में आई हर विपदा का चूहा जिम्मेदार, जोगीरा सारा रारा। वहीं होली 2022 के अवसर पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी शुभकामनाएं दी। तेजस्वी यादव ने रोजगार का भी जिक्र इसमें किया है। मालूम हो कि लालू प्रसाद यादव इस बार होली में अपने परिवार के साथ नहीं है। चारा घोटाले मामले में वो सजा काट रहे हैं। Bihar भाजपा ने चुनाव प्रभारियों की जारी की सूची। Bihar विधान परिषद के 24 सीटों पर चुनाव के लिए बिगुल बज चुका है और अब चंद दिनों में ही 4 अप्रैल को Bihar विधान परिषद की 24 सीटों पर चुनाव होना है। इसके लिए नामांकन का काम हो चुका है। साथ ही सभी पार्टियां इस चुनाव में अपनी पूरी दमखम को दिखाते हुए दिख रही है और जोर शोर से प्रचार प्रसार में जुटी है। इसके लिए Bihar विधान परिषद चुनाव के लिए भाजपा ने चुनाव प्रभारियों की सूची जारी कर दी है। साथ ही भाजपा सदस्य संजय जायसवाल ने अपने सभी सीटों पर जीत का दावा किया है। आपको बताते चले कि चुनाव प्रभारियों की सूची में गोपालगंज क्षेत्र के लिए ओम प्रकाश यादव को चुनाव प्रभारी बनाया गया है, जबकि सिवान की जिम्मेदारी मिथिलेश तिवारी को दी गई है। इसके अलावा सारण का चुनाव प्रभारी राधा मोहन शर्मा को बनाया गया है। सदन में भावुक हो गए अशोक चौधरी। विधानसभा का बजट सत्र चालू है, ऐसे में सदन में आए दिन किसी न किसी बात को लेकर के हंगामा देखने को मिल जाता है। इसी बीच एक बार फिर से सदन में एक मुद्दे को लेकर गहमा गहमी देखने को मिली। उनकी तरफ से जदयू के कुछ मंत्रियों और विधान पार्षदों के खिलाफ कहे गए अभद्र शब्दों पर गुरुवार को विधान परिषद की दूसरी पाली में जबरदस्त हंगामा हुआ। वहीं दूसरी तरफ मंत्री अशोक चौधरी ने सदन में भावुक होते हुए दिखाई दिए और कहा कि विपक्ष के नेताओं में ने महादलितों और अल्पसंख्यकों का अपमान किया है, ये बेहद शर्मनाक है। उन्होंने कहा कि महादलित नेता के रूप में हम लोग जैसे जैसे उच्च वर्ग के साथ खड़े हैं, इसलिए हमें अपमानित किया जा रहा है। मेरे लिए जिस शब्द का इस्तेमाल हुआ वो आहत करने वाला है। द कश्मीर फाइल्स देखने के बाद गजेंद्र झा ने नीतीश कुमार को कहा धन्यवाद। 19 जनवरी उन्नीस सौ नब्बे को कट्टरपंथी जिहादियों द्वारा हिंदुओं के खिलाफ किए गए अत्याचार और हिंदुओं के कश्मीर से पलायन पर बनी विवेक अग्निहोत्री की फिल्म द कश्मीर फाइल्स पूरे देश में हलचल मचा चुकी है। इस फिल्म को देखने के बाद कश्मीरी पंडितों पर हुए अत्याचार को लेकर हर किसी की आंखें नम है। इस फिल्म को देखने के बाद हर कोई दूसरे इंसान को इस फिल्म को देखने की अपील भी कर रहा। यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इस फिल्म को सबसे पहले अपने राज्य में टैक्स फ्री किया था, जिसके बाद Bihar की नीतीश सरकार ने भी इस फिल्म को Bihar में टैक्स फ्री कर दिया। जिसके बाद ही भाजपा के पूर्व नेता गजेंद्र झा ने सीएम नीतीश कुमार का धन्यवाद दिया है। इसके साथ ही गजेंद्र झा ने कहा कि 30 वर्ष से भारत के लोगों से इस सच को छुपाया गया था। UPSC मेंस परीक्षा का रिजल्ट घोषित, 5 अप्रैल को होगा interview. UPSC civil service mains परीक्षा का रिजल्ट घोषित कर दिया गया। देश भर के अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर 7, 8, 9, 15 और 16 जनवरी को आयोजित UPSC मेंस परीक्षा का रिजल्ट बीते दिन देर शाम घोषित किया गया। सिविल सर्विस मेंस का परिणाम आप U P S C dot G O V dot I N पर जाकर देख सकते हैं। इसके बाद चयनित उम्मीदवारों को भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय विदेश सेवा और अन्य केंद्रीय सेवाओं में चयन के लिए पर्सनालिटी टेस्ट यानी कि इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। आपको बताते चले कि इंटरव्यू आगामी महीना 5 अप्रैल से शुरू होगी, जो कि उपस्क के कार्यालय धौलपुर हाउस और शाहजहां रोड नई दिल्ली में आयोजित किए जाएंगे। धोनी ने दिया कुछ इस तरह से अपने शुभचिंतकों को होली का तोहफा।
IPL team Chennai Super Kings के कप्तान और कैप्टन कुल महेंद्र सिंह धोनी क्रिकेट में प्राप्त अपनी उपलब्धियों को लेकर आए दिन सुर्खियों में रहते हैं। अभी फिलहाल सूरत में अपनी पलटन चेन्नई सुपर किंग्स के साथ आईपीएल मैच की प्रैक्टिस में जुटे हुए हैं, जहां उसकी टीम का पहला मैच इसी महीने शुरू होने वाला है। आईपीएल के पहले मैच से होने वाले हैं, जहां पर उनकी टीम कोलकाता नाइट राइडर्स से भिड़ने वाली है। हालांकि अभी जिस बात को लेकर के माही चर्चा में है वो इसके अलावा कुछ और है। दरअसल हाल ही में ये पता चला है कि कैप्टन कूल ने अपने गृहनगर रांची में अपने सभी प्रशंसकों और शुभचिंतकों को होली का तोहफा दिया है। जी हां, धोनी ने होली के चलते अपने रांची स्थित फार्म हाउस को पब्लिक के लिए तीन दिन ओपन रखने का फैसला किया है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विनय कुमार, निकिता कुमारी, शंकर मुखिया, संतोष कुमार यादव, रंजीत मिश्रा, रिपु कुमार, अरुण कुमार सिन्हा, मंटू चौधरी, रघुनाथ प्रसाद यादव। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, बढ़ते तापमान को देखते हुए आपको क्या लगता है इस बार गर्मी पिछले साल का रिकॉर्ड तोड़ेगी या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।